डियर स्टूडेंट, अगर आपको भी किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आपको उस क्वेश्चन का फोटो खींचना है और क्रॉप करना है। तुरंत पाँच सेकंड में उस क्वेश्चन का आंसर वीडियो सॉल्यूशन के साथ आपको मिल जाएगा। फिर चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, CBSE बोर्ड का हो, Rajasthan बोर्ड का हो या अदर किसी भी बोर्ड का हो, या क्लास छः से बारह IIT-JEE NEET या फिजिक्स Chemistry Biology मैथ के इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट पर। साथ ही डाउटनट पर क्लास नौ से बारह के बच्चों के लिए Live Classes Hindi Medium और English Medium में चल रही है। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे इस एप्लीकेशन पर पढ़ाई कर रहे हैं। डाउटनट के इस एप्लीकेशन को अभी डाउनलोड कीजिए, लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में।
अगर आप कक्षा टेंथ के छात्र हैं और 2021 की Board Exam में शामिल हैं तो ये वीडियो आपको शुरू से अंत तक देखना है। नमस्कार प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Rajasthan बोर्ड कक्षा दस विज्ञान और Rajasthan बोर्ड कक्षा दस विज्ञान के तीस महत्वपूर्ण वायरल प्रश्न बताने वाला हूं, जो आपके 2021 की Board Exam में 100% पूछे जाएंगे। तो इन क्वेश्चंस को आपको आज ही अच्छे से तैयार करना है और जिस क्वेश्चंस के आंसर में आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और इन क्वेश्चंस को आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और 2021 की Board Exam में आपको एक अच्छा स्कोर करना है तो इन क्वेश्चंस को आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। जो बच्चे 2021 की Board Exam में साइंस में एक अच्छा स्कोर करना चाहते हैं 2021 की Board Exam में, तो साइंस के 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं जिन क्वेश्चंस को आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। Board Exam 2021 में ये क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। तो यहाँ से हम बात करें, जो पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है, यानी पहला जो क्वेश्चन है वो आपको क्या दिया गया है कि किसी विलयन की जो उदासीन प्रकृति है उसके लिए पीएच का मान है वो कितना होता है। ये क्वेश्चन आपके 2011 की Board Exam में, 2013 की Board Exam में और 2014 की Board Exam में आ चुका है। यानी ये क्वेश्चन आपके तीन बार रिपीट हो चुका है, इसलिए क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन को आपको आज ही अच्छे से तैयार करना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपके 2021 की Board Exam में पक्का फंसने वाला है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर टू आपके खनिज कुपोषण के कारण होने वाले रोग का नाम लिखिए। यानी खनिज कुपोषण के कारण कौन सा रोग होता है उस रोग का आपको नाम लिखना है। ये आपके चैप्टर वन से है, भोजन एवं मानव स्वास्थ्य। तो उस चैप्टर का ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके 2021 की Board Exam में फंसने वाला है। तो इस क्वेश्चन को भी आपको छोड़ना नहीं है, अच्छे से आपको तैयार करना है। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन के में डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तीन आपको दिया गया है कि मेंडल द्वारा उदान मटर पादप चयन के चार कारण लिखिए। यानी मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए जो मटर है उस पादप का ही चयन क्यों किया, उस पादप को ही क्यों चुना, तो उसके क्या रीजन थे, तो कोई चार कारण आपको लिखने हैं। और मेंडल की सफलता के चार कारण लिखिए, यानी मेंडल है वो कौन कौन से प्रयोगों में सफल हुआ, तो उसकी सफलता के चार रीजन बताने आपको, चार कारण बताने हैं। और ये प्रश्न आपके 2012 में, 2018 में और 2019 में आ चुका है, यानी तीन बार बोर्ड परीक्षा में ये क्वेश्चन आपके रिपीट हो चुका है, इसलिए क्वेश्चन आपके वेरी वेरी important है। और 2021 की Board Exam में ये आपके तीसरा जो चैप्टर है आनुवांशिकी यानी जेनेटिक्स, तो उस चैप्टर से ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी important है, यानी इस क्वेश्चन को मैंने सेलेक्ट किया है और ये आपके 2021 की Board Exam में फंसने वाला है, तो इस क्वेश्चन को भी आपको बहुत ही अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चार आपको दिया गया है कि व्युत्क्रम संकरण और परीक्षण संकरण को परिभाषित कीजिए। ये भी आपके तीसरे अध्याय से हैं और तीसरे अध्याय से आपके दो परिभाषा जो आपके वेरी वेरी important है, यानी एक तो आपके व्युत्क्रम संकरण है और दूसरा आपके परीक्षण संकरण है। इन दोनों की परिभाषा आपको अच्छे से तैयार करनी है, क्योंकि यहाँ से या तो आपकी दोनों परीक्षाएं फंस जाएगी, दोनों जो परिभाषाएं हैं वो फंस जाएगी, या आपके एक परिभाषा इसमें से पक्की आएगी। तो इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर पाँच आपको दिया गया है कि एलर्जी क्रियाओं में भाग लेने वाली प्रतिरक्षी का नाम लिखिए। यह आपके चार के चैप्टर से है, यानी जो एलर्जी क्रियाओं में जो प्रतिरक्षी भाग लेती है उस प्रतिरक्षी का आपको नाम बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर छः आपके पीएच स्केल किसे कहते हैं, यानी आपको पीएच स्केल की परिभाषा बतानी है और निम्न के रासायनिक सूत्र लिखिए, यानी जो यौगिक आपको दिए गए हैं उनके आपको रासायनिक सूत्र लिखने हैं, जिसमें पहले यौगिक का नाम क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस, यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस का आपको रासायनिक सूत्र बताना है। और दूसरा आपके विरंजक चूर्ण, जो आपके वेरी वेरी important है, तो विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र आपको याद रखना है। और तीसरा आपके बेकिंग सोडा, तो बेकिंग सोडा है उसका रासायनिक सूत्र आपको याद रखना है। और उसके बाद में चार नंबर पर है धोने का सोडा, यानी धावन सोडा, धोने का जो सोडा है, धावन सोडा है, इसका रासायनिक सूत्र भी आपको अच्छे से तैयार करना है, यानी पीएच स्केल की परिभाषा याद करनी है और ये जो सूत्र हैं चार, ये आपको अच्छे से तैयार करने हैं, क्योंकि इस चैप्टर से इस बार निन्यानवे प्रतिशत आपके सूत्र के चांस है, यानी सूत्र आपके पूछा जा सकता है। उसके बाद में सातवां क्वेश्चन आपको दिया गया है कि रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं और कोई दो उदाहरण आपको इसके लिखने हैं, यानी कोई दो रिएक्शन लिखनी है, कोई दो अभिक्रिया लिखनी है। आपको क्या पूछा है कि रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपके 2010 में, 2012 में, 2014 में, 2018 में। इस बार ये क्वेश्चन पक्का आएगा इस चैप्टर से। रेडॉक्स अभिक्रिया किसे कहते हैं, कोई दो उदाहरण लिखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से आपको ये क्वेश्चन तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर आठ है, संयोजन और वियोजन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। यानी एक तो संयोजन अभिक्रिया है, दूसरी आपके वियोजन अभिक्रिया है, और वियोजन अभिक्रिया का दूसरा नाम अपघटन अभिक्रिया होता है। तो इन दोनों की परिभाषा और इनके एक एक एग्जाम्पल आपको तैयार करना है, क्योंकि आपके 2012 में, 2015 में और 2016 में आ चुका है, तीन बार ये आपके Board Exam में रिपीट हो चुका है, इसलिए आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है, क्योंकि आपके 2021 की Board Exam में फंसने वाला है। क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दिया गया है कि लेंस की क्षमता को परिभाषित कीजिए, यानी जो लेंस की क्षमता है उसकी आपको परिभाषा लिखनी है। ये क्वेश्चन भी आपके काफ़ी बार Board Exam में आ चुका है, सप्लीमेंट्री एग्जाम में आ चुका है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपके 2021 की Board Exam में क्वेश्चन आपके पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर दस है आपके, एक विद्युत यूनिट कितने जूल के बराबर होता है, यानी एक विद्युत यूनिट में कितने जूल होते हैं, कितने जूल के ये बराबर होता है, तो उसका मान आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है और क्वेश्चन नंबर ग्यारह में दो क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। ये दोनों क्वेश्चन आपके ग्यारह जो ग्यारह वाला जो चैप्टर है कार्य ऊर्जा एवं शक्ति, तो उस चैप्टर के आपके क्वेश्चन हैं और दोनों ही आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चन हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, एक स्प्रिंग को 0.02 मीटर खींचने में 0.4 जूल कार्य करना पड़ता है, तो आपको स्प्रिंग नियतांक ज्ञात करना है। और दूसरा प्रश्न है, दो मीटर प्रति सेकंड के वेग से चल रहे 40 केजी द्रव्यमान पर एक बल लगाया जाता है जिसे उसका वेग बढ़कर 5 मीटर प्रति सेकंड हो जाता है। यानी पहले उसका वेग कितना था, 2 मीटर प्रति सेकंड, उसके बाद में उसका वेग बढ़कर कितना हो गया, 5 मीटर प्रति सेकंड। तो आपको बल द्वारा किया गया जो कार्य है, जो वर्क है, वो आपको ज्ञात करना है। तो ये क्वेश्चन आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 2021 की Board Exam में ये क्वेश्चन आपके आ सकता है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 12 आपको दिया गया है कि नागार्जुन सागर अभयारण्य किस राज्य में स्थित है, यानी जो नागार्जुन सागर अभयारण्य है वो कौन से राज्य में स्थित है, कौन से स्टेट में स्थित है, तो ये आपको बताना है। और बड़े बांधों के निर्माण में उत्पन्न समस्याओं का आपको उल्लेख करना है कि जो बड़े बांध हैं उनके निर्माण से जो उत्पन्न समस्याएं हैं उनका आपको उल्लेख करना है। और ये प्रश्न आपके 2013 में, 2017 में और 2018 की Board Exam में आ चुका है, यानी ये क्वेश्चन आपके तीन बार रिपीट हो चुका है। 2021 की Board Exam में इस क्वेश्चन के आपके 90% चांस है, तो ये क्वेश्चन आपके आ सकता है। इस क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है।
क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके निम्न के वानस्पतिक नाम लिखिए, यानी निम्न के आपको वैज्ञानिक नाम लिखने हैं, वानस्पतिक नाम लिखने हैं। तो आपको छह ये वानस्पतिक नाम इनके याद करने हैं। तो यहाँ पर पहला आपके मक्का है, यानी मक्का का वानस्पतिक नाम क्या होता है, दूसरा आपके चावल का वैज्ञानिक नाम, और तीसरा आपके चाय या कॉफ़ी, इन दोनों के वैज्ञानिक नाम आपको याद रखने हैं। उसके बाद में चार नंबर पर आपके हल्दी, तो हल्दी का वैज्ञानिक नाम भी याद रखना है। पाँच नंबर पर आपके तुलसी, यानी तुलसी का वैज्ञानिक नाम याद रखना है। और छः नंबर पर आपके सोयाबीन, तो सोयाबीन का वैज्ञानिक नाम भी आपको अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर चौदह आपको दिया गया है कि मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है, तो मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है, और डॉक्टर पंचानन माहेश्वरी का वनस्पति विज्ञान में योगदान लिखिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दो बार Board Exam में क्वेश्चन आ चुका है। मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है और डॉक्टर पंचानन माहेश्वरी हैं, उनका वनस्पति विज्ञान में योगदान लिखना है। और इसके अथवा में जो क्वेश्चन दिया गया है, प्लास्टिक सर्जरी के पिता कौन है, ये आपको बताना है कि प्लास्टिक सर्जरी के जो पिता हैं, फादर है, वो कौन है। और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का विज्ञान के क्षेत्र में योगदान लिखिए, यानी प्लास्टिक सर्जरी के पिता कौन है और डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का विज्ञान क्षेत्र में आपको योगदान बताना है। तो ये प्रश्न भी आपके 2021 की Board Exam में आ सकता है, इस क्वेश्चन को भी आपको अच्छे से तैयार करना है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपको दिया गया है कि जैव विविधता तप्त स्थल किसे कहते हैं और जैव विविधता तप्त स्थल घोषित करने के लिए आवश्यक दो शर्तों को समझाइए कि जैव विविधता तप्त स्थल यानी बायोडिवर्सिटी हॉटस्पॉट किसे कहते हैं और जैव विविधता तप्त स्थल घोषित करने के लिए कौन-कौन सी शर्तें हैं, वो दो शर्तें आपको लिखनी है। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके स्वस्थानीय और बहिस्थानीय संरक्षण को समझाइए, ये आपके वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 2021 की Board Exam में ये क्वेश्चन पक्का फंसेगा, इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, अच्छे से तैयार करना है। और रक्त कैंसर के उपचार में काम आने वाले कोई दो एल्केलॉइड के नाम लिखिए, यानी रक्त कैंसर के उपचार में, ब्लड कैंसर के उपचार में कौन सा एल्केलॉइड है, कोई दो एल्केलॉइड के आपको नाम बताने हैं। एक तो स्वस्थानीय संरक्षण और एक बहिस्थानीय संरक्षण, इनको तो आपको समझाना है। और उसके बाद में रक्त कैंसर के उपचार में काम आने वाले कोई दो एल्केलॉइड के नाम आपको बताने हैं। और क्वेश्चन नंबर सत्रह है जो आपके फर्स्ट चैप्टर से है और इसमें दो क्वेश्चन है आपके। पहला है पीने योग्य जल के चार गुण लिखिए, यानी पीने योग्य जो जल है, आसुत जल है, उसके आपको चार गुण लिखने हैं। और दूसरा है आपके तंबाकू में, तंबाकू से होने वाली हानियां लिखिए, यानी तंबाकू से कौन-कौन सी हानियां होती है तो उन हानियों को आपको लिखना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर अठारह है आपके जो दूसरा चैप्टर आपके पाचन तंत्र, तो इसमें मैंने तीन क्वेश्चन लिए हैं। पहला क्वेश्चन है मानव श्वसन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए।
दूसरा है मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए और तीसरा है पाचन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। इसमें मैंने तीन क्वेश्चन लिए हैं जो आपके वेरी वेरी important है। इसमें से एक क्वेश्चन आपके Board Exam 2021 में पक्का फंसने वाला है। तो इन तीनों के डायग्राम यानी चित्र नाम सहित आपको याद करने हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नाइन उन्नीस है आपके, रक्त समूहन से रक्त में किस हानिकारक पदार्थ की मात्रा जमा हो जाती है। यह आपके चार वाला जो चैप्टर है उससे एक क्वेश्चन लिया गया है कि रक्त समूहन से रक्त में कौन से हानिकारक पदार्थ की मात्रा जमा हो जाती है, उस पदार्थ का आपको नाम बताना है। और क्वेश्चन नंबर 20 है, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है और मास्ट कोशिका पर पाई जाने वाली प्रतिरक्षी का नाम लिखिए। यानी सर्वग्राही रक्त समूह का नाम लिखना है और मास्ट कोशिका पर पाई जाने वाली जो प्रतिरक्षी है, जो एंटीबॉडीज है, उसका आपको नेम बताना है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 21 दिया गया है आपको कि क्रिस्टलन जल किसे कहते हैं, यानी आपको क्रिस्टलन का जो जल है उसकी परिभाषा लिखनी है और उन दो यौगिकों के नाम लिखिए जिनमें क्रिस्टलन का जल पाया जाता है। तो क्रिस्टलन जल की परिभाषा और उन दो यौगिकों के नाम बताने हैं आपको जिनमें क्रिस्टलन का जल पाया जाता है या उपस्थित होता है। प्रश्न नंबर 22 आपको दिया गया है कि धनात्मक एवं ऋणात्मक उत्प्रेरक में अंतर लिखिए। तो यहाँ पर भी दो क्वेश्चन है, एक तो है धनात्मक और दूसरा है ऋणात्मक। इन दोनों उत्प्रेरक में आपको अंतर लिखना है। और दूसरा क्वेश्चन है उत्प्रेरक वर्धक एवं उत्प्रेरक विष में अंतर लिखिए। तो इन दोनों क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आपके छह के चैप्टर से पक्का आने वाला है, तो इन दोनों क्वेश्चन को आपको तैयार करना है। उसके बाद में तेईसवां क्वेश्चन है, आवर्धनता से क्या अभिप्राय है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आपके चैप्टर नाइन है, जो प्रकाश वाला जो चैप्टर है उससे क्वेश्चन लिया गया है और उस चैप्टर का ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आवर्धनता से क्या अभिप्राय है, यानी आवर्धनता की आपको परिभाषा लिखनी है। क्वेश्चन नंबर 24 है आपके, एक अश्व शक्ति कितने वाट के बराबर होता है, यानी एक अश्व शक्ति में कितने वाट होते हैं ये आपको बताना है। और 25 वाला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन के बारे में आप क्या जानते हैं। तो आपको चिपकना है क्योंकि ये क्वेश्चन आपके 2021 की Board Exam में चिपकेगा, तो इस क्वेश्चन को छोड़ना नहीं है, अच्छे से तैयार करना है क्योंकि ये 2012 में, 2015 में, 2017 में आ चुका है चिपको आंदोलन। इसके बारे में पाँच या दस लाइन आपको अच्छे से तैयार करनी है, अच्छे से याद करनी है। ये आपके कहानी टाइप में है तो उस कहानी को आप ज़रूर पढ़िएगा, वहाँ से आपके क्वेश्चन बनेगा। और ये 2012 में, 2015 में, 2017 में, यानी तीन बार ये क्वेश्चन आपके Board Exam में आ चुका है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 26 है, निम्न पर टिप्पणी लिखिए, यानी दो है, एक तो आपकी लाख कीट और दूसरा है रेशम कीट, तो इन दोनों को तैयार करना है, दोनों ही आपके इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में सत्ताईसवां क्वेश्चन दिया गया है कि पृथ्वी की आंतरिक विवर्तनिक शक्तियां किसे कहते हैं, किन्हीं दो शक्तियों को समझाइए।
यानी पृथ्वी की जो आंतरिक विवर्तनिक शक्तियां हैं उनको आपको परिभाषित करना है और कोई दो शक्तियों को आपको समझाना है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन दिया गया है, सुनामी किसे कहते हैं, यानी सुनामी की परिभाषा और भूकंप मापने की जो इकाई है उसका नाम लिखना है। और उनतीसवां क्वेश्चन है, आनुवंशिक विविधता क्या है, जैव विविधता संकट के दो कारणों का उल्लेख कीजिए। ये क्वेश्चन 2012 में, 2018 में, 2019 में आ चुका है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 30 है, भारतीय राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है, यानी भारत के जो राष्ट्रीय जलीय जीव है उसका आपको नाम बताना है। तो इन सारे क्वेश्चन को आपको अच्छे से तैयार करना है 2021 की Board Exam से पहले, क्योंकि आपकी 2021 की Board Exam में कन्फर्म पूछा जाएगा। तो इस पेपर को आपको पूरा तैयार करना है क्योंकि ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 2021 की Board Exam में इसमें से काफ़ी सारे क्वेश्चन आपके मिलने वाले हैं।